असलाम अलेकूम आज हम बना रहे हैं जिंगे की चटनी ऐसे तो आपने चटनी बहुत सी खाई होगी लेकिन ये कुछ नए तरीके से हम बनाएंगे जिंगे की चटनी को और ये बहुत ही जल्दी और सिंपल है इसे बनाना और बहुत जल्दी बन करके तयार हो जाती है और हम इसे बहुत ही कम इंग्रीडियन्स के साथ बना करके तयार करेंगे तो चलिए आईए देखते हैं जिंगे की चटनी बनाने के लिए हमें चिन चीजों की जरूरत है तीन मीडियम साइस की प्यास को मैंने बारिक चॉप कर ली हूँ आप चाहे तो इससे फाइन लंबी कट भी कर सकते हैं और यहां पे दो मीडियम साइस के टमाटर को बारिक चॉप करना है और तीन से चार हरी मिर्ची है इससे भी मैंने बारिक कट कर ली हूँ मिर्ची आप मैंने टेष्ट के इसाप से ले ले, और यहां पर नमक ली हूं अपने टेष्ट के इसाप से लेगा, यहां था 2-3 टी स्पून रेड चिली पाउडर है और जिंगा मैंने यहाँ पर 250 ग्राम ली हूँ साफ करके यह 250 ग्राम है चलियाए इससे बनाते अभी एक पैन में मैंने 2-3 टेबल स्पून ओईल को गरम कर ली हूँ अब हम इसमें अपनी प्याज कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्यास को मैंने अच्छे से मीट्स कर ली हूँ, प्यास हमारी हमें इसे इतना पकाना है कि इसका कलर चेंज हो जाए, यह थोड़ी नरम हो जाए सौफ, उतना हम प्यास को पकाएंगे, यह देखें, प्यास हमारी फ्राय हो रही है, यह थोड़ी और 3-4 मिट के लिए हमें इसे पाद में आपको दिखाती हूँ, इसे पीच-बीच में हिलाते रहें, नहीं को यह नीचे से पकड़ लेगी, इसलिए इसे पीच-बीच में हिलाते रहें, नहीं को यह नीचे से जल जाएगी, तीन से चार मिल्ड हो गए हैं बस हमें प्यास को इतनी फ्राय करना है अब हम इसमें दिंग्या एड़ कर देंगे और इसे के अच्छे से मिक्स कर लेंगे उतना ही हम इसे मिक्स सदी अच्छे से नोर इसे मीट्स करते की जिनग्य का पानी सूच जाए उतना ही हमै इसे पकाना हुआ इसे में इसी प्रम मीट्याख dif की wrapping ज आठेक ही है इतना हम दिम्यों को पकाएंगे दो से तीन मिनिट हो गया है मैंने सिर्फास गयस पे पकाई हूँ और इसका पानी भी अच्छे से अब सूप गया है अब हम इसमें टमाटर और हरी मिर्ची को एड़ कर देंगे और साती में कमाटर नमक और देंगे नमक और अपने टेष्ट के पहले इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे मिक्स करने के टाइम गयस को स्लो कर दे और फिर भी इसे मिक्स करेば सबस्क्राइब, दोन सबस्क्राइब then stir जिंगए कि लगास म्मणाओ की, दोन सबस्क्राइब फ़ против में काज़ करें बस हमें इसे इतना पकाना है कि हमारा शुख दस दो हमने नगे चेक हैं और 2-3 मिनिट भी चेक कर लेंगे पीज बिज में बस हमें इसे इतना पकाना है कि हमारा टमाटर अच्छे से गल जाए और कच्छे मसालो की स्मेल नहीं आए इतना हम इसे भी पकाएंगे और एक दो-तिन मिनिट के लिए हम इसे ढप करके रख देते फिर मैं आपको दिखाती हूँ दो-तिन मिनिट बाद यह देखें तीन आप देख सकते जैसे इसमें टमाटर भी अच्छे से गल गए है और जो कच्छे मसाली की स्मेल है वो भी खतम हो गई है अच्छी खुश्बू आ रही है अब इसमें अब हम निगैस को बन कर देंगे यह देखिए हमारे जिंगे की चटनी बन करके तयार है जैसे कि आपने देखे यह कितनी जल्दी और सिंपल इससे बनाना और बहुत ही जल्दी बन कर यह तयार हो जाती है आप इसे एक बार जरूर बनाएए बहुत ही टेश्टी बन करके तयार होती है आप इसे रोटी के सा आप डाल राइस के साथ खा सकते हैं यह बहुत ही टेश्टी लगती है ऐसाथ खाने में और अगर आपको मेरी रेसिपे अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर करिए चाइनल पर नए है तो वन टाइम सब्सक्राइब करिए चलिए अला आफीस